मध्यप्रदेश के बढ़वानी जिले में पटाखे की तरहे फटने वाले फल मिले हैं पलसूद से 7 किलोमीटर दूर उमेदड़ा गाउं में एक पेड़ पर लगे ये फल जमीन पर फेंकने पर फटते हैं ये दिखने में बिलकुल नारियल जैसे हैं फल फूटने से डेहरी फलिया गाउं का रहने वाला शांतिलाल घैल हो गया परिजन उसे इस्पता लेकर पहुँचे तो मामले का खुलासा हो पाया पुलिस और वन वेभा के अमले ने गाउं पहुचकर फल के सेंपल लिये जिसके बाद उनके भी हो चुड़ गए टीम ने एक फल सड़क के किनारे फिक कर देखा तो वो पटाखे की तरह फट गया वहीं जब इस मामले को लेकर ग्रामीड शांतिलाल खेत की मेड़ पर लगे पेड़ को काटा जा रहा था तभी एक फल फट गया चपेट में आने से उनकी एक अंगली बुरी तरह जखमी हो गए लोगों ने मौके पर जाकर देखा तो कुछ फल नीचे पड़े थे कुछ पेड़ में लटके हैं वन अमली ने भी फलों की जाच की है कोई नहीं समझ पा रहा ये कौन सा पेड़ है फल फूट क्यू रही है पुलिस को सुचना करी थे आई थे पुलिस मौके पर बता दें कि चीन में मिलियोंडरी ड्रोन नाम का पेड़ पाया जाता है इस पेड़ के फल बम की तरह फूटते हैं तो वहीं अब मदप्रदेश के बढ़वानी में भी ऐसा मामला सामने आया है जिसकी पुलिस जाच कर रही है जाच के बाद ही स्थिती स्पश्ट हो पाएगी ये कौन सा पेड़ है पंजाब के इसरी टीवी के लिए बढ़वानी से संदीप कुश्वाहा की रिपोर्ट हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद